दोस्तो आज मैं ये एक छोटी सी वीडियो लेकर आया हूँ आने वाले 2021 मोटरोला स्मार्ट टीवी के बारे में और दोस्तो अब हमें मोटरोला की ओर से भी कनफर्मड अपडेट मिल चुकी है कि वो भी अपनी नई स्मार्ट टीवी सीरीज इंडियन मार्केट में लांच करन है और उनकी सपोर्ट सर्विस भी मैनेज करता है और जनरली दोनों ही ब्रैंट्स नोकिया और मोटरोला के टीवी लगबख एक ही साथ लांच किये जाते हैं और अब भी हमें ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है लेकिन इस बार मोटरोला हम सब को सर्प्राइज करने वाला ह विट इस फर्स्ट क्यूलेट 4K स्मार्ट टीवी और दोस्तों अब श्याओमी टीसेल हैसेंस के साथ मोटरोला भी अपने क्यूलेट स्मार्ट टीवी बजट सेगमेंट में एड करने वाला है और यह एक नया ट्रेंड सा बन गया है कि अब सारी बजट सेगमेंट वाली चा और यहाँ पर आपको दो या तीन स्क्रिन साइजेज वाले वेरियंट देखने को मिल सकते हैं विच कुड़ भी 50, 55 एंड 65 इंचेस या फिर यह भी हो सकता है कि सेल के दोरान हमें सिर्फ 55 इंच वाला वेरियंट ही देखने को मिले और बाकी वेरियंट बाद में लांच किय साथ यहाँ पर एक 4K रिजोलुशन वाला QLED पैनल मिलेगा अलोंग विच 60 Hz रिफ्रेश रेट और अल्मोस सारी पिक्चर एंहेंसिंग टेकनलोजी का सपोर्ट दिया जाएगा लाइक डॉल्बी विजन, HDR10, HLG and MEMC और साथ यहाँ पर एक लाउड Amphi Soundex Pro Soundbar का सपोर्ट भ पर आपको लेटेस्ट HDMI 2.1 पोर्ट का सपोर्ट भी मिलने वाला है और दोस्तो हमेशा की तरह Motorola अपने इन QLED TVs के साथ भी एक गेम पैट फ्री देने वाला है विच एस ऑल्वेस बीन एन अट्राक्टिव डील और बाकी स्पेसिफिकेशन डीटेल्स तो हमें लॉंच के दिन रहने वाला है और इन आने वाली Flipkart Big Billion Days CL में आपको इन Motorola QLED TVs पर अच्छा कासा डिसकाउंट भी मिल सकता है और दोस्तो जैसे ही और कोई भी अपडेट इन Motorola QLED TVs के बारे में निकल कर आती है तो मैं उस पर एक dedicated वीडियो ज़रूर बना दूँगा आप बस हमारे साथ वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें थैंक्यू